आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने पसंदीदा YouTube channel saga flashback पे। इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे the hundred mains के होने वाले आज के दूसरे मुकाबले की। अभी तक the hundred mains और वीमेंस में हमने जितने ही मैचेस कवर किए हैं सभी में हमने क्लीन स्वीप किया है। लाइव विनिंग प्रूफ का वीडियो इसी चैनल के वीडियो सेक्शन में आपको मिल जाएगा। एक हमने प्लेलिस्ट बनाई हुई है the hundred live winning proof, वहां से भी जाकर के आप डायरेक्टली उन वीडियोज तक पहुंच सकते हो। आज टोटल दो मैच the hundred mains के थे। पहला मैच अभी चल रहा है जिसमें मैं वीडियो बना रहा हूँ, उसमें भी ऑलरेडी क्लीन स्वीप हमने कर लिया है। दूसरा मैच रात में साढ़े दस बजे सोफिया गार्डन कार्डिफ में आपको देखने को मिलेगा। स्क्रीन पे आपको हमारा व्हाट्सएप नंबर दिखाई दे रहा है nine one four zero two double three four seven four, इसको आपको सेव करके रखना है। इसके अलावा अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर देना। वीडियो को लाइक करना मत भूलना ताकि आपके लिए हम इसी तरीके से हर एक मैच का वीडियो ला सकें। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहां से आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। वहां से ज्वाइन करने में कोई भी समस्या आ रही है तो सामने आपको टेलीग्राम चैनल का क्यू आर कोड और यूजर I D भी देखने को मिल रही है, वहां से भी आप ज्वाइन कर सकते हो। अब देख लेते हैं इस वीडियो में हमने क्या क्या कवर किया है। सबसे पहले पॉइंट्स टेबल और लास्ट मैचेज की विनिंग देखेंगे, वेन्यू रिपोर्ट और स्टैट्स देखेंगे, पिच रिपोर्ट और वेदर रिपोर्ट देखेंगे, हेड टू हेड मैचेज का रिकॉर्ड देखेंगे, प्लेयर्स बैटल और प्लेयर्स का स्टैट्स देखेंगे और dream11 की टीम आपको मैं बना के दूंगा। सबसे पहले पॉइंट्स टेबल की अगर मैं बात करूं तो बर्मिंघम फोनिक्स की टीम पॉइंट्स टेबल में नंबर पाँच पे है, यहाँ पे देख सकते हो। इन्होंने टोटल पाँच में से तीन मैच जीता है, दो हारा है, नेट रन रेट इनका पॉजिटिव में, ये एक अच्छी बात है। वहीं अगर मैं वेल्स फायर की बात करूँ, इनके जस्ट नीचे छः मैच, एक मैच ज़्यादा इनसे खेला है इन्होंने, दो ही मैच जीता है, तीन हारा और एक नो रिजल्ट रहा है। इनका नेट रन रेट माइनस में है, तो ख़राब परफॉर्मेंस इनका है। तो इनको अभी और ज़्यादा मैचेज विन करने की ज़रूरत है अगर टॉप फोर में जगह बनानी है। लास्ट के मैचेज की विनिंग जो भी हमने कवर किया है सामने लिखा हुआ है, आप इसको रीड कर लेना। मैं आपको एक दो ठो रीड करके बता दे रहा हूँ, कई बार हमने इसको बताया है। पच्चीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट करके हमने सड़सठ हज़ार पाँच सौ की विनिंग की, बयालीस हज़ार पाँच सौ प्रॉफिट हुआ। मैच वन, फिर मैच दो में उन्नीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट, इक्यावन हज़ार रुपये की विनिंग, बत्तीस हज़ार रुपये का प्रॉफिट। इसी तरीके से इन दोनों में ही पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट था। फिर मैच नंबर पाँच से जैकपॉट मैच स्टार्ट हुए तो हमने इन्वेस्टमेंट डबल कर दिया, पचास हज़ार का इन्वेस्टमेंट, एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये की विनिंग, पचासी हज़ार रुपये का प्रॉफिट। सेम मैच नंबर छः में भी था, सात में हमने दो में से एक कॉन्टेस्ट विन किए, यहाँ पचास हज़ार का इन्वेस्टमेंट, सत्रह हज़ार पाँच सौ का प्रॉफिट हुआ। मैच नंबर आठ में हमने पच्चीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट किया, जुलाई क्लोजिंग आ गई थी, इसकी वजह से हमने कम इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर दिया था और कुछ मैचेज हम कवर नहीं कर पाए, जैसे कि मैच नंबर नौ हम कवर नहीं कर पाए। मैच नंबर दस प्रॉफिट नहीं हुआ, लेकिन जो हमारी टीम थी वो प्रॉफिटेबल टीम थी, सामने आप देख सकते हो और बाकी आप देख लेना जो हमारी टीम थी। और मैच नंबर ग्यारह बारह हम कवर नहीं कर पाए। मैच नंबर तेरह में हमने जो इन्वेस्टमेंट किया था वो किया था पच्चीस हज़ार का, सड़सठ हज़ार पाँच सौ की विनिंग। मैच नंबर चौदह में फिर से डबल कर दिया इन्वेस्टमेंट, पचास हज़ार, एक लाख पैंतीस हज़ार, पचासी हज़ार रुपये प्रॉफिट। पंद्रह हमने कवर नहीं किया। सोलह में इक्यानवे हज़ार रुपये की विनिंग, दो कॉन्टेस्ट हमने ज्वाइन किए थे, उन्नीस हज़ार, चौदह नौ सौ पचास। मैच सत्रह में फिर से पचास हज़ार का इन्वेस्टमेंट, पचासी हज़ार रुपये का प्रॉफिट। अठारह में भी सेम। उन्नीस में हमने इन्वेस्टमेंट नहीं किया था, लेकिन मेंबर्स ने आसानी से क्लीन स्वीप किया। सामने हमारी टीम दिख रही है और पॉइंट का डिफरेंस आपको दिख रहा है, जो मेन मेन अपोनेंट है, ये हमारे पेड मेंबर का स्क्रीनशॉट है। मैच नंबर बीस में पच्चीस हज़ार का investment clean sweep. Match number इक्कीस में भी क्लीन स्वीप ऑलरेडी हो गया था, लेकिन वो मैच अबेंडेंड हो गया था। मैच नंबर बाईस में फिर से ultra clean sweep. Match number तेईस में हमने दो अकाउंट में इन्वेस्टमेंट किया, यानी एक लाख का इन्वेस्टमेंट, दो लाख सत्तर हज़ार रुपये की विनिंग और एक लाख सत्तर हज़ार रुपया प्रॉफिट। सोफिया गार्डन कार्डिफ के पिच की अगर मैं बात करूँ तो बैटिंग फ्रेंडली ट्रैक है, पेसर्स को यहाँ पे मदद मिलती है। अड़सठ में से पैंतीस मैच जीता है बैटिंग फर्स्ट, इकतीस जीता है बैटिंग सेकंड ने। बाकी स्कोरिंग पैटर्न आपके सामने, तेईस बार एक सौ पचास के नीचे, नौ बार एक सौ नब्बे प्लस, बाकी उतना मायने नहीं रखता है स्कोरिंग पैटर्न। इंटरनेशनल भी यहाँ पे हुए हैं नौ मैच, जिसमें से तीन जीता है बैटिंग फर्स्ट, छः जीता है बैटिंग सेकंड। एक सौ पचास का एवरेज है, ज़्यादातर लो स्कोरिंग गेम हुए हैं। वेदर भी एक बार देख लेते हैं, चौदह डिग्री से तेईस डिग्री के बीच में रहेगा। चालीस बार यहाँ पे चालीस परसेंट यहाँ पे रेन के चांसेज हैं, लेकिन यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो ड्रेनेज सिस्टम अच्छा है। लास्ट के चार मैचेस की बात करूँ, यहाँ पे देख सकते हो लास्ट मैच में साउथम ब्रेव की टीम ने एक सौ उनतालीस बनाया, संतानवे पे डब्ल्यू ई एफ को ऑल आउट कर दिया। पेसर्स ने ज़्यादा विकेट लिए, ग्यारह, स्पिनर्स को चार विकेट मिले। यहाँ एक सौ तेरह बनाया ओवल इनविंसिबल ने और डब्ल्यू ई एफ की टीम फिर से चेस नहीं कर पाई। लो स्कोरिंग गेम्स हो रहे हैं यहाँ पे, चेस नहीं हो पा रहे। ग्यारह विकेट पेसर, छः विकेट स्पिनर ने लिए। इसके बाद यहाँ पे एल एन एस की टीम ने एक सौ नौ बनाया और डब्ल्यू ई एफ की टीम ने इसको चेस कर लिया। ग्यारह विकेट पेसर्स, मात्र एक विकेट स्पिनर। एक सौ बावन बनाया टी आर टी ने, डब्ल्यू ई एफ नहीं चेस कर पाई, सात विकेट पेसर और तीन विकेट स्पिनर्स ने लिए। बाकी आपके सामने है, यानी बहुत ज़्यादा रन नहीं बन रहे हैं, जैसा कि बैटिंग फ्रेंडली ट्रैक कहा जाता है। और यहाँ पे विकेट्स पेसर्स को बहुत मिल रहे हैं। तीन हेड टू हेड में दो जीता है बर्मिंघम ने, एक जीता है वेलफायर ने। बाकी लास्ट के पांच मैच का रिकॉर्ड आपके सामने है। अब जो तीनों मैचेज हुए हैं उसमें किसने क्या किया है वो भी आपके सामने दिख रहा है। bph ने एक सौ बारह बनाया, वेल्स फायर ने चेस कर लिया। लिविंगस्टन अट्ठाईस, बेन डकेट ने अच्छा किया, होवेल ने दो विकेट, मोइन अली ने एक विकेट, एस्किनाजी ने तिरालीस, अबेल ने तेईस बनाया, राउ पायने और मरवे को दो दो विकेट मिले थे। bph ने एक सौ तीस बनाया, वेल्स फायर चार रन से पीछे रह गई। इसमें टॉम हेल्म ने दो विकेट लिए, बेनी होवेल ने इक्कीस रन एक विकेट, यहाँ से पायने ने दो है, जैक बॉल ने एक विकेट। ये हाई स्कोरिंग गेम हुआ था। bph ने एक सौ चौरासी बनाया, वेल्स फायर को इक्यानवे पे ऑल आउट कर दिया। मोइन अली ने उनसठ रन एक विकेट, लिविंगस्टन का फिर से नाम आया, होवेल का फिर से नाम आया, दो विकेट, मिलने ने एक विकेट, डकेट ने सोलह और पायने ने तीन विकेट लिए। कुछ रिपीटेटिव नाम है, वो आपको ध्यान देने हैं, वो आपको लेके चलने हैं। अब यहाँ पे प्लेयर्स बैटल देख लेते हैं, कौन से बॉलर बैट्समैन को आउट करते हैं।
सबसे पहले बर्मिंघम फोनिक्स के बॉलर और वेल्स फायर के बैट्समैन देख लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो बेस्टो को अभी तक किसी ने आउट नहीं किया है जो अभी प्लेइंग इलेवन का हिस्सा है। ल्यूक वेल्स को मोइन अली ने दो बार और मुस्ले ने एक बार आउट किया है। जो क्लार्क को बेनी होवेल और लिविंगस्टन ने दो दो बार आउट किया है। टॉम अबेल को सीन अबोट और बेनी होवेल ने एक एक बार आउट किया है। ग्लैन फिलिप्स को टॉम हेल्म और टिम साउदी ने एक एक बार आउट किया है। टॉम कोहलर कैडमोरे को क्रिस वुड और टॉम हेल्म ने दो दो बार आउट किया और बेनी होवेल को रॉस वाइटले को बेनी होवेल ने दो बार और क्रिस वोक्स ने एक बार आउट किया है। वीडियो में आगे चलते हैं। अब देख लेते हैं वेल्स फायर के बॉलर और बर्मिंघम फोनिक्स के बैट्समैन। मोइन अली को डेविड विले ने दो बार, पायने ने एक बार किया है, डकेट को एक बार मरवे ने किया है, लिविंगस्टन को एक एक बार पायने और रऊफ ने किया है, मुस्ले को पायने और क्रेन ने एक एक बार किया है, जेमी स्मिथ को पायने और ग्रीन ने दो दो बार आउट किया है, बेथल को एक बार आउट किया है वेल्स ने और बेनी होवेल को क्रेन और पायने ने एक एक बार आउट किया है। तो ये मैचेस आपको ग्रैंड लीग की टीम बनाने में हेल्प करेगा। आप इसको एनालिसिस कर सकते हो स्क्रीनशॉट लेकर के, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। अब दोनों टीम की प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं। ल्यूक वेल्स ओपनिंग करेंगे जॉनी बेस्टो के साथ, उसके बाद जो क्लार्क है, टॉम अबेल, कैडमरे, फिर इसके बाद ग्लैन फिलिप्स हैं, डेविड विले हैं, डेविड पैने हैं, रॉस वाइटले हैं, मैट हेनरी हैं और लास्ट में थे हरीश राव। अब यहाँ पे बर्मिंघम की प्लेइंग इलेवन लास्ट मैच में मोइन अली ओपनिंग करने आए थे तो अच्छा किया था, फिर से ओपनिंग करेंगे बेन डकेट के साथ, Jamie Smith, Livingstone, Dan Mousley, Jacob Bethell है, होवेल है, सीन अबोट, मिलने, साउदी और क्रिस वुड। अब एक एक प्लेयर का स्टैट्स देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट प्लेयर के बारे में बात करेंगे। ल्यूक वेल्स की बात करें, कुछ खास कर नहीं पाए, अभी तक फ्लॉप रहे हैं। टी ट्वेंटी ब्लास्ट अच्छा गया था। बेस्टो करियर में काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है, अच्छी फॉर्म में एक मैच में पचपन बनाया, बाकी में ये भी फ्लॉप रहे हैं। यहाँ पे उतने रन नहीं बनते तो बैट्समैन ज़्यादा नहीं लेना है। जो क्लार्क लास्ट के चार मैच से लगातार फ्लॉप हो रहे हैं, प्लेयर अच्छे अच्छा कर सकते हैं। टॉम अबेल भी कुछ खास नहीं कर पा रहे, ये भी फ्लॉप जा रहे हैं। इसीलिए दोनों टीम की जो कंडीशन है वो ख़राब है, क्योंकि इनके बैट्समैन नहीं चल रहे हैं। कैडमोरे लगातार फ्लॉप हुए, इसलिए इनको ओपनिंग नहीं करवाई जा रही है। ग्लैन फिलिप्स की बात करें, इनका भी सीजन फ्लॉप गया है। इसके बाद डेविड विले आपके लिए एकमात्र प्लेयर अभी तक आए हैं जो कि मस्ट पिक है, बैटिंग बॉलिंग दोनों अच्छी कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। इसके बाद रॉस वाइटले इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके बाद यहाँ पे डेविड पैने आपके लिए मस्ट पिक है, लगातार विकेट्स इनको मिलता है, चार ओवर कंफर्म है, क्योंकि यहाँ विकेट्स ज़्यादा गिरेंगे तो पेसर्स को आपको मेनली लेकर के चलना है। डेविड विले और इसके पहले डेविड पैने और यहाँ पे मैट हेनरी भी इंपॉर्टेंट है, आपको बॉलर सारे लेकर के चलने हैं, ये आपको ध्यान देना है। इसके बाद हरीश राउत भी इंपॉर्टेंट है, ये भी लगातार दो दो तीन विकेट्स ले चुके हैं। बेंच पे कुछ प्लेयर अगर खेलते हैं तो उनका रिकॉर्ड आपके सामने है। क्रेन ठीक ठाक प्लेयर है और स्पिनर को उतनी मदद नहीं है यहाँ पे। जोशुआ लिटिल खेलेंगे तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। इसके बाद यहाँ पे जैक बॉल है, ये भी खेलेंगे तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। लास्ट मैच में तीन विकेट लिया था जब खेले थे। मरवे हेड टू हेड में कई जगह नाम आया है, ठीक ठाक प्लेयर है। और स्पिनर को उतनी मदद नहीं है, मैंने जैसा आपको बताया स्पिनर जी कोई खास प्लेयर नहीं है, उतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे। कुक को भी नहीं लेना है अगर खेलते हैं। अब बर्मिंघम फोनिक्स की बात करें तो यहाँ पे आपको दिखेंगे मोइन अली मस्ट पिक है, लास्ट में भी सैंतीस रन बनाया, पार्ट टाइम बॉलिंग करेंगे, विकेट ले सकते हैं क्योंकि सामने वाले टीम में लेफ्ट हैंडर्स हैं तो इनको बिल्कुल बॉलिंग मिलेगी। इसके अलावा इनका आप हेड टू हेड वेन्यू का रिकॉर्ड वगैरह देख लेना, वेन्यू पे अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, हेड टू हेड में ठीक ठाक रिकॉर्ड है। बेन डकेट अच्छा कर रहे हैं, forty three, ninety two, twenty one, thirty nine consistent है, मस्ट पिक आपके लिए रहेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको जेमी स्मिथ दिख रहे हैं, कुछ खास कर नहीं पा रहे, नीचे बैटिंग आ रही है। लिविंगस्टन अभी तक तो फ्लॉप रहे हैं लेकिन बड़े प्लेयर है, बिल्कुल अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। डैन मोस्ले भी ने भी कुछ कुछ मैचेज में अच्छा किया, एक मैच में तीन विकेट उनतालीस रन, मस्ट पिक रहेंगे आपके लिए। इसके बाद यहाँ पे बैथल ने भी कुछ मैचेज में अच्छा किया, फोर्टी सिक्स फोर्टी थ्री, लेकिन कुछ मैचेज में बैटिंग नहीं आई है। बेनी होवेल मस्ट पिक है, पंद्रह से बीस बॉल बॉलिंग करेंगे, बैटिंग से भी अच्छा कर सकते हैं। सीन अबाउट मस्ट पिक है, पेसर्स को विकेट मिलते हैं यहाँ पे, मिलने भी मस्ट पिक आपके लिए, सारे पेसर्स लेकर के चलने हैं। इसके बाद यहाँ पे क्रिस वुड, यहाँ नाम गलत लिखा है, क्रिस वुड अगर खेलते हैं तो लास्ट मैच में दो विकेट लिया था, इंपॉर्टेंट रहेंगे। टिम साउदी अगर खेलेंगे तो ये भी इंपॉर्टेंट रहेंगे, विकेट टेकिंग बॉलर है, सारे पेसर्स लेकर के चलना है। बेंच पे कुछ प्लेयर है, उनका रिकॉर्ड आपके सामने दिख रहा है, अगर खेलते हैं तो आप देख लेना। ये सभी कुछ खास प्लेयर नहीं दिख रहे हैं। ऋषि पटेल भी फ्लॉप जा रहे थे। टॉम हेल्म खेलेंगे तो मस्ट पिक रहेंगे, विकेट टेकिंग बॉलर है। इसके बाद यहाँ पे आपको फुलर दिख रहे हैं, ये भी अगर खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए। Will Smith भी उतने इंपॉर्टेंट नहीं है। क्रिस वोक्स खेलेंगे तो ये भी इस पिच पे विकेट ले सकते हैं। नसीम शाह खेलेंगे तो ये भी अच्छे बॉलर हैं। हमने एक dream eleven की टीम बनाई हुई है, सारे इंपॉर्टेंट बॉलर्स हमने लिए हैं। देखो बेस्टो फॉर्म में है, डकेट फॉर्म में, इन दोनों को हमने लिया है। मोइन अली बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे, ओपनिंग करेंगे, अच्छी फॉर्म में आ गए थे। इसके अलावा David Willey, Benny Howell, Dan Mousley, Southee, Haris Rauf, Sean Abbott, Adam Milne, Matt Henry, जितने बॉलर्स हम ले पाए उतने हमने लिया है। और अगर आप लेना चाहो तो मोइन अली को हटा करके एक एक्स्ट्रा पेसर आप ले सकते हैं। मुसले को मत हटाना क्योंकि मुसले जब बॉलिंग करते हैं तो बहुत विकेट्स ले जाते हैं, तो काफ़ी रिस्की रहता है और सीधे बोल्ड और एल बी डब्ल्यू करते हैं, तो बहुत ज़्यादा पॉइंट का डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा अगर आप इनको इनके ऊपर रिस्क लेते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो पेसर्स में आपको बनाना है, बॉलर्स में जैसे कि हरीश रऊफ को बना सकते हो, टीम साउदी को बना सकते हो, ये सभी फॉर्म में डेविड विले को बना सकते हो, तो ये सभी अच्छी चॉइस है। बाकी हमारी कुछ प्रीवियस विनिंग है, लाइव विनिंग प्रूफ का वीडियो इसी चैनल के वीडियो सेक्शन में मिल जाएगा। पेड मेंबरशिप एकमात्र नंबर है nine one four zero two double three four seven four, ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, इसके अलावा और कोई भी नंबर नहीं है। हमारा पेड मेंबरशिप का चार्ज मार्केट में सबसे ज़्यादा हाई है, विनिंग भी सबसे ज़्यादा हाई होती है। बजट है तो बिल्कुल आप ले सकते हो, अदरवाइज वीडियो देखिए और टीम बनाइए।